तो आज हम बात करेंगे कि क्या planks एक useful exercise है कि बिल्कुली useless exercise है बहुत controversial topic है बहुत लोगों का अलग-अलग point of view होता है planks के उपर तो किसी भी चीज को critique या judge करने से पहले हमें समझ लेना चाहिए कि वो चीज है क्या तो planks basically isometric hold exercise है यह क्या होता है तुको जरा सबर गरो हमारी बॉड़ी में जितने भी muscles है न वो basically almost तीन टेट की movements करती है यहां तो तुम्हारा muscle खिचेगा जैसे मेरा bicep यहां पर खिच रहा है this is called eccentric face जब मैं कुछ भी नहीं करता हूँ अपने weight को यहां पर hold रखता हूँ तो ना मेरा muscle shorten up हो रहा है ना lengthen up हो रहा है ना squeeze हो रहा है ना stretch हो रहा है तो this is called the isometric hold अब अगर तुम्हारा goal hypertrophy है तुम्हारा goal है कि तुम्हारे muscles pop out होई स्टेज पर bodybuilding की स्टेज पर यह फोटो शूट के टाइम पर वो अलग से दिखें डेंस्टी दिखें तो planks are not one of the topest exercise जो तुम्हें मैं suggest करूंगा ठीक है बट येस अगर तुम्हारा goal है कि तुम्हें deadlift करनी है 200 kg की तुम्हें squat करना है 200 kg का तो core stability और core strength के लिए planks are very very good तुम्हें planks जरूर आड करने चाहिए अपने routine में बट अगर तुम्हारा goal hypertrophy है तो yes planks को मैं top 3 exercises में add नहीं करूंगा of course मैं उसको कही न कहीं जरूर डालूंगा तुम्हारे प्रोग्राम में बट वो मेरी main priority नहीं होगा so planks are useful for people जिनका goal है strength development यहां फिर उनका goal है stability but plank is not that much useful for people जिनका goal है hypertrophy क्यों नहीं है क्योंकि उसमें ना कोई eccentric motion ना concentric motion है ना muscle squeeze है ना stretch है और hypertrophy के लिए squeeze and stretch are very very important so this was the video आज के लिए अगर तुम्हारी वीडियो अच्छी लगती है इस चैनल को subscribe करो to share this video do comment की तुम्हारी वीडियो किस पे चाहिए until that signing off